नमस्कार जी। आपको सभी को मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूँ अपना चैनल में। और आज एक बहुत ही छोटे बच्चों के लिए विषय उठाना चाहता हूँ और वो विषय है सजीव और निर्जीव का। तो सजीव वस्तुएँ कौन सी हैं और निर्जीव वस्तुएँ कौन सी हैं, इस बात पर छोटे बच्चों को बताना है। छोटे बच्चों को बताना बहुत ही मुश्किल काम होता है और बहुत ही रोचक भी होता है, क्योंकि वे उनके बहुत से प्रश्न होते हैं और उन प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं आपको। तो देखिए, छोटे बच्चों को अगर ये बताना हो कि सजीव वस्तुएँ कौन सी हैं, तो सजीव वस्तुओं के बारे में कुछ उदाहरण से अगर लेकर चले हम, तो मनुष्य, बच्चे स्वयं, उनके माता-पिता, भाई-बहन, आसपास के जितने भी जीव जंतु जानवर हैं, पेड़ पौधे, ये सब के सब सजीव वस्तुओं में आते हैं। तो उनको बहुत आसानी से बताया जा सकता है कि आप जिनके साथ रहते हो, जो पेड़ पौधे आपके आसपास उगे हुए हैं, जो जीव जंतु आपको दिखाई देते हैं, ये सभी के सभी सजीव वस्तुएँ हैं। यद्य दरअसल संसार की सभी वस्तुओं को सजीव और निर्जीव वस्तुओं में बांटा जा सकता है। तो सजीव वस्तुएँ कौन सी हैं, इनकी क्या-क्या आवश्यकताएँ हैं, ये अपने जीवन के लिए, सजीव वस्तुएँ अपने जीवन के लिए उनको भोजन चाहिए, उनको आवश्यकता है हवा की, उनको आवश्यकता है पानी की। तो भोजन, हवा और पानी की आवश्यकता है उनको जीने के लिए। तो ये एक ऐसा तरीका हो सकता है कि जिसके आधार पर हम बच्चों को ये बता सकें कि ये वस्तुएँ सजीव हैं। आप देखें, हम पानी पीते हैं, हम खाना खाते हैं, हम सांस लेते हैं, तो इसी के आधार पर, इसी से जुड़ी हुई जो वैज्ञानिक टर्मिनोलॉजी है कि पोषण करना, खाने से हम अपना पोषण करते हैं, वृद्धि करना, गति करना, गतिशील होना एक बहुत ही ऐसा करेक्टरिस्टिक्स, ऐसा एक गुण है जिसके आधार पर हम सजीव वस्तुओं को पहचान सकते हैं। तो हम यहाँ से वहाँ जा सकते हैं, हमारे आसपास के तमाम जो जंतु हैं, जैसे एक छोटा सा कुत्ता है, बिल्ली है, ये सभी सजीव प्राणी हैं, तो ये सब यहाँ से वहाँ जा सकते हैं, ये सांस लेते हैं, ये खाना खाते हैं, ये पानी पीते हैं। तो खाना खाना, पानी पीना यानी कि पोषण करना, वृद्धि करना। आप देखेंगे छोटा बच्चा है, थोड़े दिनों में बड़ा हो जाता है, छोटा सा पेड़ है, थोड़े दिनों में बड़ा हो जाता है, तो वृद्धि करते हैं।
श्वसन, सांस लेते हैं। उत्सर्जन, जो खाते पीते हैं वो हम हमारे शरीर से बाहर भी निकलता रहता है। ये सब कुछ इस तरह की क्रियाएँ हैं। रिप्रोडक्शन, यानी कि सजीव प्राणी अपने ही तरह के और बच्चों को पैदा करने की क्षमता भी रखता है। तो ये सब तमाम बातें हैं जो कि सजीव प्राणियों के बारे में कही जा सकती हैं कि किस तरह से हम बच्चों को ये समझाएँ कि सजीव प्राणी कौन से हैं। अब बात आती है निर्जीव की। निर्जीव वस्तुएँ कौन सी हैं? तो आप देखें, ये जो सजीव वस्तुओं के बारे में, प्राणियों के बारे में जो कहा गया कि ये जो जो काम करते हैं या इनको जो जो आवश्यकता है, वे सब निर्जीव प्राणियों के लिए नहीं है। निर्जीव प्राणियों को न भोजन चाहिए और न ही उनमें कोई गति होती है, ना उनको पानी चाहिए, ना उनको हवा चाहिए, ना ही फिर वो गति करेंगे, ना ही वो फिर तमाम जो पोषण, जो वृद्धि, जो उत्सर्जन, जो रिप्रोडक्शन आदि जो तमाम क्रिया हैं वो नहीं करने वाले हैं। और जो हमारे आसपास की जो वस्तुएँ हैं, जैसे हमारी किताब, हमारी साइकिल, हमारी टेबल, कुर्सी, है ना, ये सब तमाम जो वस्तुएँ हमारे आसपास हैं, ये सब की सब निर्जीव वस्तुएँ हैं। तो हम अपने आसपास की वस्तुओं को सजीव और निर्जीव में बांट सकते हैं। सजीव वस्तुओं को प्राणी, सजीव प्राणी कह सकते हैं, पेड़ पौधे, मनुष्य, जानवर आदि। निर्जीव वस्तुएँ कह सकते हैं जिनमें कि ये सब गुण नहीं पाए जाते। तो कुछ इस तरह से आप बच्चों को समझा सकते हैं। धन्यवाद। यदि आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा हो तो आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।